हेलो दोस्तों यह है माई का ब्ल्यूट थोड़ी और रिसीवर जो कि थोड़े से दिनों में इंडिया में लांच होने वाला है इसको मैंने मैं की क्राउट फंडिंग से लिया है तो आप भी चाहें तो इसे कुछ ही दिनों में ले पाएंगे तो इसमें आपको दो क्लाइस की LED लाइट मिल जाती है और उपर आपको एक सिंपल सा सिंगल बटन मिल जाता है पीछे की तरफ इसमें MI की ब्रेंडिंग दी गई है और उपर की तरफ इसमें AUX का पोर्ट और नीचे की तरफ इसमें चार्जिंग के लिए पोर्ट दिया गया है इसके साथ आपको एक AUX की के बिल जाते हैं जिसे आप अपने audio receiver से connect करके अपने speaker से या गाड़ी के speaker से connect कर सकते हैं आप चाहें तो इसमें अपने earphones या headphones भी connect कर सकते हैं इसमें आपको voice notification का भी feature मिल जाता है तो चलिए दोस्तों को एक बार देख लेते हैं power on battery high pairing तो इस तरह के आपको इसमें कुछ voice notifications मिल जाते हैं आपको इसमें और भी भहुत से तरह के मिलते हैं लेकिन यह कुछ मैंने आपको अभी दिखाए हैं तो दोस्तों यह काफी अच्छा है और काफी छोटा सा दिया गया तो चलिए हम एक बार इसको पेयर करके दिखा देते हैं आपको तो यहाँ पे मैंने अपना फॉन ले लिया इसमें आप डियक्ति लिए अपना ब्लुडूथ ओन कर लेजिए यहाँ पे आपको इसका नाम देखने मिलेगा MI Bluetooth Audio Receiver जिसके यहाँ पे connect होते ही आपको फिर से notification मिलती है तो आप यहाँ से चाहें तो अपने फॉन की audio enable कर सकते हैं media, contact share ताकि आप अपनी calls को भी इसके through आप receive कर सकें तो यहाँ पे आपको साथ में battery की notification भी मिल जाती है यह आप देख सकते हैं दिया गया है जो कि इसकी battery को आपको दिखाता है कि कितनी battery इसमें अभी रहती है यह cable MI के phones में दिखाता है कि किसी और phones में नहीं दिखाता है यह पता नहीं क्यों तो दोस्तो काफी अच्छा audio receiver काफी अच्छी qualities में मिलती है लेकिन आपको इसमें 100% volume नहीं मिलती है इसमें आपको केवल 70% वोल्यूम मिलती है जो कि इसका एक पॉन है तो दोस्तों शुक्रिया अडियो देखने के लिए प्लेज चैनल को सब्सक्राइब करना ना भूले धन्यवाद